आज हम योग दर्शन के पहले पाद के तैंतीसवें सूत्र को पढ़ेंगे। योग दर्शन का तैंतीसवां सूत्र है, मैत्री करुणा मुदिता उपेक्षाणाम सुख दुख पुण्या पुण्य विषयाणाम भावनातश्चित्त प्रसादनम। सूत्र बहुत प्रसिद्ध है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, हमारे दैनिक जीवन से भी जुड़ा हुआ है। यूँ तो योग दर्शन के सारे ही सूत्र हमारे दैनिक जीवन से जुड़े हुए हैं, लेकिन इसमें कुछ ऐसी व्यावहारिक बातें हैं जिनको हम प्रतिदिन आमना सामना करते हैं, जिनसे जो हमारे प्रतिदिन जीवन में कभी ना कभी हमारे सामने आ ही जाती हैं। ऐसी हर परिस्थितियों से कैसे निकला जाए, उन परिस्थितियों में भी कैसे सुखी रहा जाए, इसकी पूरी की पूरी प्रक्रिया इस सूत्र में लिखी है। क्योंकि सूत्र का उद्देश्य ही है मन को प्रसन्न कैसे किया जाए, प्रसन्न कैसे रखा जाए। क्योंकि ऊपर अवतरणिका में भी लिखा है इस सूत्र की, यस्य चित्तस्य अवस्थितस्य इदं शास्त्रेण परिकर्म निर्दिश्यते। जिस चित्त से हमें समाधि तक पहुँचना है, जो अवस्थित चित्त है, यानी कि एक ही चित्त सदैव हमारे साथ रहेगा मुक्ति तक, और इस शास्त्र में उसी चित्त से हमारी पूरे लक्ष्य को पूरा करने के लिए प्रक्रिया लिखी गई है। तत्कथम, वो कैसा है? तो सूत्र कहता है वो चित्त प्रसादनम, उस चित्त का स्वभाव ही है सत्वगुण। उसका स्वभाव है किसी प्रसन्नता अर्थात सुख देने वाली वस्तु पर टिकना, सुख ढूंढना उसका अपना स्वभाव है। और जब तक उसे सुख नहीं मिल जाता तब तक वो चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। इसलिए मैंने आपसे कल कहा था, हमारे चित्त का स्वभाव है सुख ढूंढना, और जब तक उसको स्थायी सुख नहीं मिल जाता वो चलता रहता है। जब तक किसी छोटी सी वस्तु से सुख मिला तब तक उस पर टिका, और जैसे ही लगा बस इससे सुख मिल गया, अब इसमें और ज्यादा सुख नहीं है, वहाँ से हट जाता है। तो इसलिए हमारा चित्त लगातार लगातार दौड़ता रहता है, भागता रहता है और हम परेशान रहते हैं। तो यद्यपि हमें चित्त को एकाग्र करना है, लेकिन चित्त का ये जो स्वभाव है वो बुरा नहीं है, वो है हमारे लाभ के लिए। वो किसी स्थायी सुख की तलाश में है, प्रसन्नता की तलाश में है। क्योंकि प्रसन्नता और एकाग्रता दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द हैं। एकाग्रता अर्थात प्रसन्नता, प्रसन्नता अर्थात एकाग्रता। और वो प्रसन्नता कैसे हम अपनी चित्त की बनाएँ? तो सूत्र है मैत्री करुणा मुदितापेक्षाणाम सुख दुख पुण्य पुण्य विषयाणाम भावनातश्चित्त प्रसादनम। इसमें चार परिस्थितियों की चर्चा है और उन चार परिस्थितियों के चार ही समाधान हैं।
उन चार परिस्थितियों में सबसे पहली परिस्थिति आती है सुख की परिस्थिति, दूसरी परिस्थिति आती है दुख की परिस्थिति, तीसरी परिस्थिति आती है पुण्य की परिस्थिति और चौथी स्थिति आती है अपुण्य अर्थात पाप की परिस्थिति। लेकिन ये चारों परिस्थितियाँ हमारे साथ नहीं हैं, आ हमारे साथ भी सकती हैं, लेकिन इस सूत्र में जो बात कही गई है वो हमारे लिए चार परिस्थितियाँ नहीं हैं, बल्कि हम जिनसे व्यवहार करने वाले हैं उन लोगों के साथ ये चार परिस्थितियाँ हो सकती हैं। ये चार कैटेगरी के लोग हमें व्यवहार में मिल सकते हैं, इसलिए लिखा है विषयाणाम। जो इन चार विषय हैं, चार विषय वाले लोग हैं, परिस्थितियाँ हैं। हालाँकि यहाँ व्यक्ति नहीं लिखा, यहाँ कुछ भी नहीं लिखा, पर जब ये चार विषय हमारे सामने आए, यानी सुख की परिस्थिति हमारे सामने आए, सुख विषय जिनका है, ऐसे लोग ही हो सकते हैं, क्योंकि कोई जड़ वस्तु तो सुखी होती नहीं है। सुख जिसका विषय है वो केवल मनुष्य हो सकता है, दुख जिसका विषय है वो मनुष्य हो सकता है। आप कहेंगे पशु पक्षी भी हो सकते हैं सुखी और दुखी, हाँ, लेकिन अगले जो दो गुण हैं वो पशु पक्षियों में नहीं आते। पुण्य केवल मनुष्य कर सकते हैं, पशु पक्षी नहीं कर सकते, और जड़ वस्तुओं तो बिल्कुल ही नहीं कर सकती। अपुण्य पाप, पशु पक्षी पाप नहीं कर सकते, पाप करने का अधिकार भी उनको नहीं है। ईश्वर दयालु है, कृपालु है, पुण्य करना अगर पशु पक्षी का अधिकार नहीं है तो पाप करने का भी उसको अधिकार ही नहीं है, या अधिकार नहीं है यूँ समझें कि उसका कर्म पाप होता ही नहीं। ईश्वर ऐसा कभी नहीं करता कि ईश्वर ने विवेक बुद्धि नहीं दी तो हम पुण्य नहीं कर सकते, लेकिन हमारी क्रियाएँ पाप के अंतर्गत गिनी जाएँगी। नहीं, अगर पुण्य विवेक बुद्धि से होता है तो पाप भी विवेक बुद्धि से ही माना जाएगा। इसलिए जो पशु पक्षी हैं वो पाप भी नहीं करते। तो इन चार विषय वाले जो लोग हैं, पुण्य करने वाले लोग, अपुण्य करने वाले लोग, सुखी लोग और दुखी लोग। तो जो लोग सुख हो रहे हैं, सुखी हो रहे हैं, जो लोग दुखी हो रहे हैं, जो पुण्य कर रहे हैं, अपुण्य कर रहे हैं, ऐसे चार लोगों के प्रति भावना कैसी रखी जाए, उस भावनातः भावना रखने से चित्त प्रसन्न होगा, और प्रसन्न मतलब एकाग्र होगा। ये दोनों एक ही हैं, अलग बिल्कुल नहीं। प्रसन्नता अर्थात एकाग्रता, मैं पहले समझाया था वैसे प्रसन्नता एकाग्रता कैसे होती है, लेकिन फिर भी अंत में एक बार चर्चा और कर लेंगे।
गुरु जी आवाज़ कट रही दोबारा बोलने सेंटेंस को।
आचार्य श्री इस बात को पुनः समझा दीजिए आवाज।
जी आ, कौन सी वाली? देखिए, हम यहाँ चल रहे थे कि जो सुखी, दुखी, पुण्य और अपुण्य, ये केवल मनुष्य ही हो सकते हैं।
आचार्य जी आपकी वीडियो और ऑडियो रुक गई है।
अभी भी रुकी हुई है।
नहीं, अब आचार्य जी सही है।
अब ठीक है।
तो सुखी, दुखी, पुण्य और अपुण्य, ये केवल मनुष्य हो सकते हैं, पशु पक्षी नहीं हो सकते। और इन चार लोगों में क्या भावना हमें रखनी है, क्या करना है ये नहीं कह रहे हैं, क्या भावना इन लोगों के प्रति हमें रखनी है, अपने मन में किस प्रकार का विचार इनके प्रति लाना है, करना क्या है वो एक अलग विषय है, केवल सोचना क्या है इसके लिए कह रहे हैं। ऐसी भावना रखने से चित्त में प्रसन्नता आएगी। चित्त प्रसादनम, प्रसन्नता और एकाग्रता दोनों एक ही हैं, पर्यायवाची शब्द हैं। चित्त प्रसन्न होगा अर्थात एकाग्र होगा, और एकाग्र होगा अर्थात प्रसन्न होगा। कैसे होगा एकाग्र और कैसे होगा प्रसन्न, यानी कि प्रसन्नता और एकाग्रता पर्यायवाची क्यों है? वैसे तो पहले इस पर हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन आप इसको यूँ समझिए कि इस दुनिया में जब भी हम प्रसन्न होते हैं वो कौन सी परिस्थिति होती है? जब हम विचलित होते हैं या अविचलित होते हैं। एक शब्द बहुत प्रचलित है, ये विचलित हो गया है, परिस्थितियों को झेल नहीं पाया, थोड़ा सा दुख आते ही विचलित हो गया। विचलन क्या होता है? विचलन माने अस्थिर, टिकाऊ ना रहना, हिलना डुलना, यानी कि जब व्यक्ति स्थिर नहीं रह पाता तब उसे कहते हैं विचलित हो गया है, डामाडोल हो गई है स्थिति, मन टिक नहीं पाया, मन संभल नहीं पाया, फिसल गया। इसलिए जब भी किसी परिस्थिति में हमारा मन संभल नहीं पाता, विचलित हो जाता है, तब हम दुखी हो जाते हैं। तो मन का विचलित होना और दुखी होना एक ही बात है। अब इसके विपरीत आइए, हर परिस्थिति में मन का टिकाऊ रहना, अडिग रहना, वो प्रसन्नता देता है। तो इसलिए मन का एकाग्र रहना और प्रसन्न होना एक ही बात है। एक और परिस्थिति को समझते हैं। इस दुनिया में भी जो सुख हम ले रहे हैं अभी तक, वो सब एकाग्रता का सुख है।
कैसे एकाग्रता का सुख है? हम कोई वस्तु खा रहे हैं, भोजन खा रहे हैं, जब तक मन इंद्रियों से जुड़ा हुआ है, वस्तु का सुख मिल रहा है। और जिस क्षण हम इंद्रियों से कटे, यानी कि हमारा मन कुछ और सोचने लग गया, कुछ और कार्य करने लग गया, वैसे ही हमें सुख मिलना बंद। जैसे सोते समय हमें भोजन का सुख नहीं मिलता, सोते समय कोई संगीत सुना है उसका सुख नहीं मिलता, सोते समय नर्म बिस्तर का सुख नहीं मिलता, सोने के बाद में बिस्तर या मिट्टी, ज़मीन, भूमि एक होती है, कोई अंतर नहीं आता। अगर हम सो चुके हैं तो इसलिए अगर सुख चाहिए तो एकाग्र होना ज़रूरी है। जब तक हम एकाग्र हैं, चाहे भोजन पर, चाहे शब्द पर, चाहे दृश्य पर, सुख मिल रहा है। जैसे एकाग्रता हटी, सुख मिलना बंद। इसलिए प्रसन्न होना और एकाग्र होना एक ही बात है। तो जब इस सूत्र में लिखा चित्त प्रसादनम, भावनातः चित्त प्रसादनम, ऐसी भावना बनाने से चित्त प्रसन्न होता है, अर्थात चित्त एकाग्र होता है। क्या करना है हमें? सुखी, दुखी, पुण्यात्मा और अपुण्यात्माओं के प्रति क्या भावना रखनी है? तो चार ही परिस्थितियाँ बता दी। मन की क्या स्थितियाँ हो सकती हैं? मैत्री, मित्रता, करुणा, अर्थात उनके प्रति करुणा यानी कि उनकी भलाई के बारे में सोचना, मुदिता, प्रसन्न हो जाना। मुदिता का अर्थ यहाँ वो एकाग्रता वाली प्रसन्नता नहीं है। मुदिता माने हर्ष, माने संतोष, और चौथा है उपेक्षा। उपेक्षा अर्थात मेरे हाथ में नहीं है, मैं व्यक्ति को बदल ही नहीं सकता, और जो मैं कर ही नहीं सकता उसे करने का प्रयास क्यों करूँ? क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी मूर्खता यही है, जो मैं नहीं कर सकता उसको करना चाह रहा हूँ, लेकिन जिसको कर सकता हूँ वो तो हाथ में है, उसको तो कर लेना चाहिए। तो ये उपेक्षा। अब ये चार परिस्थितियाँ हैं और चार परिस्थितियों में चार प्रकार की भावना है। पहले के साथ पहला, दूसरे से दूसरा, तीसरे से तीसरा और चौथे से चौथे को जोड़ देते हैं। तो सबसे कहा मैत्री की भावना रखनी चाहिए। किनके प्रति? सुखी लोगों के प्रति। क्यों रखनी चाहिए? कहना क्या चाहते हैं इससे? अर्थात अगर महर्षि पतंजलि जी कह रहे हैं मैत्री रखनी चाहिए, मित्रता की भावना बनानी चाहिए सुखी लोगों से, तो वो ये समझ रहे हैं कि संसार के लोग सुखी लोगों से मित्रता की भावना नहीं रखते हैं, तभी तो कहना पड़ रहा है।
अगर जैसे कि ऊपर कहा, अगर चित्त पहले से ही एकाग्र है तो चित्त को एकाग्र करना चाहिए, ये वाक्य अपने आप में व्यर्थ हो जाएगा। ऐसे ही सुखी लोगों के प्रति मित्रता रखनी चाहिए, इसका मतलब है मित्रता नहीं रख पाते हम। सामान्य मनुष्य सुखी लोगों को देख करके मित्रता नहीं बल्कि मन ही मन द्वेष करने लगता है। द्वेष भी ना कहें तो निराशा के भाव बहुत अधिक आते हैं उसके भीतर। सामने वाला सुखी है, मैं अगर सुखी नहीं हूँ तो फिर मेरे लिए इससे बुरी बात क्या हो सकती है? मन में तनाव, असंतोष, ये भावनाएँ धीरे धीरे मन में पनपने लगती हैं सुखी लोगों को देखकर। लेकिन गणित उल्टा है। जो भी लोग सुख चाहते हैं उन्हें एक छोटा सा गणित फॉलो करना पड़ेगा। और गणित ये कहता है कि आपको जैसा बनना है, आपको वैसे लोगों के पास में रहना पड़ेगा। हम कहते हैं परमात्मा हमारा मित्र है, परमात्मा को मित्र बना लीजिए। हम कहते हैं हमें परमात्मा को प्राप्त करना है। हम कहते हैं हमें परमात्मा को साक्षात्कार करना है। सवाल है क्यों? क्यों परमात्मा को साक्षात्कार करना है? क्यों परमात्मा से मिलना है? क्यों उसकी उपासना करनी है, यानी कि उसके पास बैठना है, और क्यों उसे अपना मित्र बनाना है? तो गणित ये काम करता है कि हम जिसके पास रहेंगे उसके जैसे बनते चले जाएँगे। ये स्वभाव है मनुष्य का। वो जैसा देखता है, जैसे व्यक्ति के आसपास रहता है, वो धीरे धीरे वैसा बनता चला जाता है। आप किसी अच्छे समझदार सभ्य व्यक्ति के पास रहें, आप सभी सभ्य हैं तो हम भी सभ्य बनते चले जाते हैं। हम किसी असभ्य व्यक्ति के पास गलती से रहना प्रारंभ कर दें, हम भी आप देखेंगे महीने भर बाद हमारी भी आदतें, स्वभाव धीरे धीरे वैसी ही होती चली जाएँगी। बहुत धीरे धीरे होंगी पर होंगी। हम किसी लगातार तनाव में रहने वाले, चिंता में रहने वाले व्यक्ति के पास रहें, असंतुष्ट रहने वाले व्यक्ति के पास रहने लगे तो हम भी असंतुष्ट होते चले जाएँगे। हमारे अंदर भी वही चिड़चिड़ापन आता चला जाएगा, हमारे अंदर भी वही निराशा के भाव आते चले जाएँगे, क्योंकि वो वही हम सुन रहे हैं, वही हम लगातार देख रहे हैं। और गणित है दुनिया का, जैसा हम देखेंगे सुनेंगे हम भी वैसे ही बनते चले जाएँगे। तो फिर क्या करें? तो सुखी रहने के लिए क्या करें? सीधी सी बात है, सुखी लोगों के पास में रहिए। अगर सुखी रहना है तो सुखियों के पास में रहिए। और पास में रहेंगे कैसे? मित्रता से। भाई पास में हम उसी के रहते हैं ना जिससे हमारी मित्रता होती है। तो हमें सुखी रहना है। सुखी रहने के लिए सुखी लोगों के पास में रहिए। पास में रहने के लिए मित्रता आवश्यक है। इसलिए कहा सुखी लोगों से मित्रता रखिए।
उनके साथ तालमेल रखिए, वो आपसे और आप उनसे कुछ कह सकें, साथ समय बिता सकें, आपका और उनका सामंजस्य अच्छा हो। तो ऐसी भावना मन में रखनी है सुखी व्यक्ति को देखकर, जैसे हम एक मित्र के प्रति भावना रखते हैं, तब हम भी सुखी होने लगेंगे। दूसरे व्यक्ति आते हैं दुखी व्यक्ति। प्रश्न कई बार लोग उठाते हैं, दुखियों को देख करके मित्रता के भाव नहीं रखने चाहिए, इसका मतलब दुखी लोगों से मित्रता नहीं करनी चाहिए। तो मैं इस योग दर्शन की कक्षा में स्पष्टतया कहता हूँ, हाँ, दुखी लोगों से मित्रता के भाव नहीं रखने चाहिए। तो दुखी लोगों से मित्रता के भाव नहीं रखने चाहिए।
आचार्य जी आपका ऑडियो बंद हो गया।
आ, इंटरनेट ठीक हो गया है? मेरी आवाज आ रही है आपको?
जी आचार्य जी अब ठीक है, बीच में कट गया।
दुखी लोगों से मित्रता के भाव क्यों नहीं रखने चाहिए? इसके लिए एक उदाहरण समझिए। मित्रता का मतलब होता है तालमेल। मित्रता का मतलब होता है एक सहज संतुलन। आप सोचिए, एक व्यक्ति पानी में गिर गया, तैरना उसे नहीं आता है, धीरे-धीरे डूब रहा है, आप उसे बचाने जाएँ, आपको तैरना आता है, तो परिस्थितियाँ पता क्या बनती हैं? अगर आप डूबने वाले व्यक्ति को बचाने जाएँ और एक मित्र की तरह उससे उस समय भावना रखें कि इसे कुछ भी करके उसे अपना हाथ पकड़ाएँ, तो वो क्या करेगा? डूबता व्यक्ति सदैव एक काम करता है, उसे जो चीज मिलती है उसे पकड़ करके खींचता है ताकि वो ऊपर उठ सके। यानी आप उसको बचाने गए हैं और जैसे ही आप अपना हाथ उसे देंगे, वैसे ही वो व्यक्ति आपका हाथ पकड़ेगा, आपको नीचे दबाएगा, स्वयं तो उबरने से रहा, आपको साथ में डुबा लेगा। वो प्रयास करेगा क्योंकि अंतिम समय है उसका, उसके प्राण लग रहा है निकल जाएँगे, वो कुछ भी करके अपने प्राण बचाना चाहता है, गलती उसकी नहीं है, वो दोषी नहीं है। तो वो जो भी उसको मिलता है उस पर बैठकर खड़े होकर ऊपर देखने का प्रयास करता है ताकि सांस मिले उसे। तो जैसे उसके पास कोई व्यक्ति जाता है बचाने के लिए, तो वो तुरंत उसे पकड़ता है और खींचता है और उसे साथ में डुबाने का प्रयास करता है। डुबाने की इच्छा उसकी नहीं होती, पर क्योंकि उसे खींचना है, उसे पकड़ना है, कुछ भी पकड़ करके वो एक बार गर्दन ऊपर निकालना चाहता है। इसलिए अगर किसी डूबते व्यक्ति को बचाना हो तो तरीका ये नहीं होता कि हम उसका हाथ पकड़ें, बल्कि तरीका होता है सबसे पहले उससे अपने को बचाएँ। तो इसलिए अधिकतर लोग जो डूबतों को बचाते हैं वो क्या करते हैं, वो अधिकतर उनके पीछे से जाते हैं और पीछे से उनको ऊपर की ओर हल्का हल्का धक्का देते हैं। और अगर सामने से भी जा रहे हैं तो सबसे पहले उनके मुँह पर हाथ मारते हैं, ऐसे मुँह पर हाथ मारते हैं ताकि वो आपको न देखें, आप उन्हें न दिखाई दें।
और वो आपको पकड़ ना पाए और मुँह पर हाथ मार करके फिर उनको धीरे धीरे ऊपर उठाने का प्रयास करते हैं। अब सोचिए, अगर ऐसे में मित्रता के भाव हो, और मित्रता का मतलब ही है कि भाई तुम्हारा दुख मेरा दुख मेरा दुख तुम्हारा दुख, तुम्हारा सुख मेरा सुख मेरा सुख तुम्हारा सुख। हम सामने वाले व्यक्ति को बचाने आए हैं क्योंकि वो दुखी है, वो व्यक्ति दुखी है, और जो दुखी है अगर उसका दुख मेरा दुख हो गया तो मैं भी दुखी, फिर मैं उसको कैसे निकालूँगा दुख से? फिर किसी तीसरे को आना पड़ेगा हम दोनों को दुख से निकालने के लिए। इसलिए प्रायः आपने देखा होगा किसी पर आपत्ति आती है तो माएँ बहुत सहज स्वभाव की होती हैं, जिसको कहते हैं ना तरल स्वभाव की, बह जाती है, इसको कहते हैं ना भावनाओं में बह जाना। तरल जो चीज होती है, लिक्विड जो चीज होती है, उसका स्वभाव होता है बहना। वो एकदम से सामंजस्य बैठा लेती है। जैसे पानी में कुछ भी डालो, पानी में एकदम समा जाता है, पानी एकदम उसको अपने भीतर समाहित कर लेता है। ठीक माताओं की ऐसी ही स्थिति होती है। इसलिए जब उनके पुत्र पर कोई आपत्ति आती है या परिवार में किसी पर आपत्ति आती है तो प्रायः करके अधिकतर, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, उनका प्रेमी स्नेही स्वभाव होता है, वो प्रायः परिस्थितियों को संभालने की बजाय उन परिस्थितियों में स्वयं गिर जाती है, उनका स्वयं का स्वास्थ्य खराब हो जाता है। ऐसे में जो परिवार के लोग हैं वो एक नहीं बल्कि दो दो व्यक्तियों की चिंता करते हैं। फिर एक वो जिस पर आपत्ति आई है, दूसरा वो जो उस आपत्ति में आए व्यक्ति को देख करके स्वयं भी परेशान हो गया है, बीमार हो गया है, चक्कर आ गए हैं, रुग्ण हो गया है, जिसके हृदय की धड़कन बढ़ गई है। अब दो दो व्यक्तियों को संभालना पड़ेगा। इसलिए अगर किसी दुखी व्यक्ति को देख करके हम मित्रता के भाव मन में रखते हैं तो स्वाभाविक है हम भी दुखी होंगे। तो फिर लाभ क्या रहा? मैं कहाँ उसको दुख से निकाल पाया, स्वयं भी दुखी हो गया। और ना मुझे दुखी होना है ना उसे दुखी होना है। लक्ष्य जीवन का यह है कि मुझे सुखी होना है। लक्ष्य जीवन का है कि प्रसादनम, चित्त प्रसन्न रहना है और दूसरे का भी करना है। तो इसलिए करुणा की भावना रखिए। करुणा मतलब मैं कैसे इसे दुख से निकाल पाऊँ, इस भावना को कहते हैं करुणा। कैसे इसे दुख से निकालूं मैं, ये कैसे सुखी हो, कैसे इसकी चिंताएँ दूर हो, कैसे इसकी समस्याएँ दूर हो, ये भावना है करुणा की भावना। और ये मैत्री से तो नहीं हो सकती, कम से कम मित्रता में तो सुख दुख दोनों के बराबर हो जाते हैं। इसलिए जिस समय विवाह में पति पत्नी संकल्प करते हैं तो वो कहते हैं यदस्ति हृदयम तद तव तदस्तु हृदयम मम। जो तुम्हारी भावनाएँ हैं वो मेरी भावनाएँ बन जाएँ, जो मेरी भावनाएँ हैं वो तुम्हारी भावनाएँ बन जाएँ। क्यों? क्योंकि आज के बाद हम दोनों एक दूसरे के मित्र हैं।
वो दोनों एक दूसरे की भावनाओं से प्रभावित होते हैं। लेकिन अगर किसी व्यक्ति को प्रसन्न रहना है, योगी साधक बनना है, जीवन में और गृहस्थ से भी आगे बढ़ना है, चित्त प्रसादनम, चित्त की प्रसन्नता आवश्यक है। और इसके लिए दुखी व्यक्तियों को दुख से निकालने के भाव रखिए, न कि उनके साथ दुख में बह जाने के भाव। आगे अगला शब्द आता है पुण्य। जो पुण्य करने वाले लोग हैं उनसे क्या भावना रखें, क्योंकि अधिकतर पुण्य करने वाले लोगों को देख करके मन में जो स्वाभाविक एक सामान्य व्यक्ति के मन में जो भाव आते हैं, वो भाव आते हैं ईर्ष्या के भाव। कोई भी हो दुनिया में, हम सब पुण्य करने वाले लोग हैं, इच्छा हमारी पुण्य की ही रहती है, हम कुछ अच्छा काम करके जाएँ, लेकिन प्रायः कहते हैं लोग सामाजिक संगठनों में, धार्मिक संगठनों में झगड़े क्यों रहते हैं? लोग हमसे भी सवाल पूछते हैं, आर्य समाज इतना अच्छा संगठन है, उसके सिद्धांत बहुत अच्छे हैं, ऋषि दयानंद सरस्वती जी बड़ी प्यारी मान्यताएँ दे करके गए हैं आर्य समाज को, फिर भी आर्य समाज में एक समस्या क्यों है, या किसी भी संगठन में, आर्य समाज नहीं किसी भी संगठन में, वो केवल अकेला आर्य समाज नहीं है, कि ऐसा क्यों है कि लोग परस्पर द्वेष ही करते रहते हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे। वो कहते हैं ना टांग खींचना एक दूसरे की। और अगर आप देखेंगे कि जो लोग एक दूसरे की टांग खींच रहे हैं, आप उनको एकदम अलग-अलग देखें, व्यक्तिगत रूप में अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा ये भी विद्वान व्यक्ति है, ये भी चाहता है समाज आगे बढ़े, ये भी धार्मिक है। दूसरा जो व्यक्ति है आप उसको व्यक्तिगत रूप में देखेंगे, ये भी अच्छा व्यक्ति है, ये भी विद्वान है, ये भी समाज को आगे ले जाना चाहता है, धार्मिक व्यक्ति है। दोनों अगर आप सेपरेट रूप में दोनों को अगर देखते हैं तो ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, ये भी समाज को आगे ले जाना चाहता है, ये भी समाज को आगे ले जाना चाहता है। दोनों व्यक्ति विद्वान हैं, दोनों पर भरोसा है, लेकिन जब दोनों आपस में एक दूसरे से व्यवहार करते हैं तो दोनों का व्यवहार हमें उल्टा दिखाई देता है। ये इसका विरोध कर रहा है, ये इसका विरोध कर रहा है। अगर दोनों धार्मिक हैं और दोनों एक दूसरे का विरोध कर रहे हैं तो किसी धार्मिक का विरोध करने वाला व्यक्ति धार्मिक तो नहीं हो सकता। तो हम कहेंगे देखो ये इस विद्वान का विरोध कर रहा है इसलिए ये धार्मिक नहीं है। तो जिस जो किसी एक व्यक्ति को अपना आदर्श मान के चल रहा है, जो किसी एक व्यक्ति को अपना परम गुरु मान करके चल रहा है, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति होते हैं, हमारे लिए कोई व्यक्ति आदर्श होते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको पढ़ा रहा हूं, हो सकता है आप लोग मेरे प्रति बहुत अच्छे भाव रखते हो, हो सकता है आप किसी और को भी पढ़ा, आपसे कोई मतलब आपको कोई और भी पढ़ा रहे हैं, क्योंकि आप बहुत सारी कक्षाएँ लेते होंगे, स्वाध्यायशील लोग हैं आप, तो आपके लिए उनके प्रति भी बहुत सारी आपके मन में अच्छी भावनाएँ होंगी, बिल्कुल हो सकती हैं। तो ऐसे आपके तीन चार गुरु हो सकते हैं। आर्य समाज में बहुत सारे विद्वान हैं, आर्य समाज की विशेषता ही यही है कि उसके पास विद्वान बहुत हैं। तो आपके आर्य समाज के कार्यक्रम में कोई विद्वान आए, आप उनको बहुत अच्छा मानते हैं, लेकिन उनमें से कोई एक ऐसा है जिसको आप बहुत ही ज्यादा टॉप पर मानते हैं एकदम। और सोचिए अगर उसके प्रति आपने किसी के मुँह से कुछ ऐसी बात सुन ली, नहीं वो ऐसे कहाँ है, उन्होंने तो ये गलत कर दिया, उन्होंने तो ये बुरा कर दिया, वो ऐसा गड़बड़ कर रहे हैं, तो हम हमारे मन में क्या आता है, ये आदमी बुरा बहुत है, क्योंकि ये मेरे गुरुजी की कमियाँ निकाल रहा है, टांग खींच रहा है, ये अधार्मिक है। क्योंकि धार्मिक का विरोध करने वाला धार्मिक तो नहीं हो सकता, मैं स्वयं कह रहा हूँ। और अगर किसी ने दूसरे व्यक्ति को अपना गुरु या आदर्श माना हुआ है, बाकी बाद में आते हैं, अब वही वाला दूसरा व्यक्ति इन, इनकी बुराई करने लग गया, नहीं वो व्यक्ति बुरे हैं, वो इतने अच्छे नहीं हैं, उन्होंने संस्था को इतना अच्छा नहीं चलाया, उन्होंने ऐसा नहीं किया, वैसा नहीं किया, तो हम क्या सोचेंगे, ये आदमी धार्मिक नहीं है, क्योंकि ये एक धार्मिक व्यक्ति की बुराई कर रहा है, इसलिए ये धार्मिक नहीं है। तो मतलब आप अगर सेपरेट एकदम व्यक्तिगत रूप में अलग-अलग दोनों को देखेंगे तो दोनों बहुत धार्मिक हैं, और जब दोनों का एक दूसरे के प्रति व्यवहार देखेंगे तो दोनों ही अधार्मिक दिखाई देते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि एक छोटा सा भर्तृहरि जी ने श्लोक लिखा है, बोद्धारो मत्सरग्रस्ताः प्रभवस्मय दूषिताः अबोधोपहताश्चान्ये जीर्णमंगे सुभाषितम। वो कहते हैं बोद्धारो मत्सरग्रस्ताः, जो बोद्धारह बुद्धिमान लोग हैं, जिनके पास बुद्धि का भंडार है, वो मत्सर में ग्रस्त हैं। मत्सर माने अहंकार में ग्रस्त हैं, मैं ही अच्छा हूँ, मेरे से आगे और कोई अच्छा नहीं हो सकता। इसका कोई व्यक्ति शिष्य कैसे बन गया, इससे कोई व्यक्ति क्यों इतना पढ़ रहा है? मैं इसलिए कहता हूँ आप पढ़िए, अलग-अलग लोगों से पढ़िए। योग दर्शन आपने मुझसे पढ़ा, पढ़ रहे हैं, औरों से भी पढ़िए। जब हम एक ही विषय पर अलग-अलग लोगों की राय जानते हैं तो विचार खुलते हैं, स्पष्ट होते हैं और ज्यादा। बोद्धारो मत्सरग्रस्ता, बुद्धिमान लोग अपने ही अहंकार में ग्रस्त हैं, ये मेरा शिष्य होना चाहिए, ये दूसरे का क्यों है? अच्छा इसने इतना अच्छा काम कर दिया, अब तो जनता इसकी प्रशंसा करेगी। अच्छा इसने इतने लोगों को यज्ञ करना सिखा दिया, ओहो मुझे सिखाना चाहिए था ये, इसने कैसे सिखा दिया, अब इसका कार्यक्रम होने वाला है ना बहुत बड़ा, मैं काम करूँगा उसमें जाऊँगा ही नहीं, और जो जाने वाले लोग हैं मेरे परिचित के, उनसे उन्हें भी जाने से रोक दूँगा, कहूँगा वहाँ तो कुछ भी नहीं होता, या सीधे सीधे नहीं बोलूँगा पर इनडायरेक्टली बोल दूँगा, हाँ ठीक है अच्छा तो है कार्यक्रम, लेकिन इससे भी अच्छा ये होना चाहिए, होना तो ऐसा चाहिए, देखो उनकी यज्ञ की विधि अच्छी नहीं है, कुछ भी करेंगे पर ऐसा हो जाएगा। क्यों? मत्सरग्रस्ता।
क्यों? क्योंकि पुण्य लोगों को देख करके अच्छे लोगों के मन में भी एक कंपटीशन जाग जाता है। ये हमारा स्वभाव है। इसीलिए पतंजलि जी को कहना पड़ा कि पुण्य लोगों को देख करके ईर्ष्या, एक प्रतिस्पर्धा का भाव, प्रतिस्पर्धा में फिर हम उसको पीछे खींचने का प्रयास करते हैं। इसलिए नहीं कि हम समाज में कुछ अच्छा होता हुआ नहीं देखना चाहते। मैं एक प्राय करके एक वाक्य बोलता रहता हूं, शायद आपको भी कई बार ये अनुभव होता हो। जितने भी लोग हैं जो संगठनों में काम कर रहे हैं, उनमें से कुछ को छोड़ दीजिए, कुछ तो महास्वार्थी होते हैं, कुछ तो आचरण के भी भ्रष्ट होते हैं, कुछ लोग शराब भी पीते हैं, मैं स्वयं जानता हूं ऐसे लोगों को। लेकिन अधिकतर लोग अच्छे ही होते हैं और समाज को अच्छी दिशा में ही ले जाना चाहते हैं, लेकिन उनके साथ एक समस्या होती है। वो चाहते हैं समाज में अच्छा काम हो, लेकिन मेरे नाम पर हो, मेरे नाम पर होना चाहिए। पुण्य लोगों को देख करके मन में प्रतिस्पर्धा आएगी ही आएगी। ये काम तो मेरे द्वारा होना चाहिए, दूसरे के द्वारा क्यों हो रहा है? इसलिए मैं इस चीज को अनुभव करता हूं, आप भी अनुभव करते होंगे कि अच्छे लोगों को महत्व क्यों नहीं मिलता समाज में, जो लोग कुछ कर सकते हैं उन्हें महत्व क्यों नहीं मिलता समाज में? क्योंकि डर लगता है, ये व्यक्ति आ गया, इसने कोई काम कर दिया तो मैं तो पीछे रह जाऊंगा। अगर मैंने इस व्यक्ति को काम करने का अवसर दे दिया, योग्य है या मैं जानता हूं ये योग्य है, लेकिन अगर मैंने इसको काम करने का अवसर दे दिया तो लोग तो इसकी प्रशंसा करने लग जाएंगे और ये मुझे स्वीकार नहीं है। मैं जानता हूं काम बहुत बढ़ेगा, मैं जानता हूं काम बहुत आगे जाएगा, समाज भी आगे जाएगा, कुछ अच्छे परिणाम भी देखने को मिलेंगे, लेकिन वो परिणाम मेरे नाम पर दर्ज नहीं होंगे, दूसरे के नाम पर दर्ज ना हो जाए। इसलिए हम योग्य लोगों को आगे नहीं आने देते। पुण्य लोगों को देख करके प्रतिस्पर्धा छोड़ करके मुदिता के भाव, प्रसन्नता के भाव लाने चाहिए। क्यों ऐसा? अच्छा, प्रसन्नता के भाव लाने क्यों चाहिए, ये इसको समझने का प्रयास कीजिए। इसलिए लाने चाहिए, सोचिए मुझे समाज को अच्छा बनाना है, पुण्य क्या, समाज को अच्छा बनाने के लिए कुछ कार्य करना। अब मान लीजिए मुझे, मेरा एक गांव है, मेरे गांव में पचास लोग हैं जो दुखी हैं, मेरे गांव में पचास लोग हैं जिन जो अभाव में ग्रस्त हैं। अब मुझे उनका सहयोग करना है, उन्हें निकालना है उस परिस्थितियों से, उनके बच्चों को पढ़ाना है, आर्थिक दृष्टि से उनको अच्छा बनाना है, आचरण उनका अच्छा बनाना है, उनको सिखाना है कुछ। पचास लोग हैं। अब सोचिए पचास में से अगर पच्चीस लोगों को किसी और ने अच्छा बना दिया तो मेरा काम केवल पचास प्रतिशत बचा है। मैं केवल पच्चीस लोगों को अच्छा बनाने की जिम्मेदारी अब रखता हूं, यानी कि मेरा काम आधा हो गया।
तो लाभ हुआ ना? अरे भाई, कोई व्यक्ति मेरे काम में से आधा काम कर दे और मेरा काम आधा ही बचे, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है? इसलिए जब हम पुण्यात्माओं को देखें कि कोई व्यक्ति कार्य कर रहा है, मुझे भी वही काम करना है, मैं भी पुण्यात्मा हूँ, मैं भी दुखियों को सुखी करना चाहता हूँ, वो भी दुखियों को सुखी करना चाहता है, मैं भी समाज के लिए कुछ करना चाहता हूँ, वो भी करना चाहता है। इसका मतलब मेरे और उसके लक्ष्य एक जैसे हैं, और एक जैसे हैं तो मेरा आधा काम तो हो रहा है, तो प्रसन्न होइए। अरे मुझे पचास किलो भार उठाना है, अकेले नहीं उठा पा रहा हूँ, कोई व्यक्ति दिखाई दे गया और आकर के कह रहा है भैया मैं आपकी सहायता करवा दूँ, तो प्रसन्न होइए, इस अहंकार में मत रहिए। किसी ने देख लिया कि इसने वजन उठवाया था मेरा, तो लोग तो इसकी प्रशंसा करेंगे कि देखो कितना दयालु है, इसने वजन उठवा के रख दिया। इस चक्कर में हम कई बार सहायता ही नहीं लेते। नहीं, पुण्यात्माओं को देख करके मुदिता के भाव, प्रसन्नता के भाव अपने मन में लाइए कि चलो मेरे जैसे और भी हैं, समाज के भला करने वाले लोग दुनिया में हैं। और अंतिम है अपुण्य, जो पापी लोग हैं, जो अपराधी लोग हैं, उनके प्रति मन में क्या भावना रखनी चाहिए? तो पतंजलि जी कहते हैं उपेक्षा की भावना रखनी चाहिए। उपेक्षा अर्थात अगर मैं कुछ कर सकता हूँ तो वो तो क्रिया, वो तो कर्म क्षेत्र में आ जाएगा, लेकिन ये सूत्र कर्म करने के लिए कह ही नहीं रहा है। कर्म करने की जब बात करेंगे तो अलग शायद सूत्र लिखते ही है संभवतः, लेकिन यहाँ केवल भावना की बात है। हमें उन मन में उनके प्रति क्या रखना है, तो कहा उपेक्षा की भावना रखनी। क्यों उपेक्षा की भावना इसलिए रखनी है, अगर मैं किसी अपराधी को रोक सकता हूँ तो रोकूं, और नहीं रोक सकता तो असंभव है रोकना, तो उपेक्षा की भावना। और अपराधी का मतलब ऐसा नहीं कि जान से मार रहे हैं, नहीं, अपुण्य लोग हैं। अपुण्य लोग हैं मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ करते ही रहते हैं। आज इसके बारे में कुछ गलत कर दिया, कल उसके बारे में कर दिया, परसों उस व्यक्ति को थोड़ी हानि पहुँचा दी, तरसों उस व्यक्ति को हानि पहुँचा दी, कल को उसकी बुराई किसी से कर दी। तो ये जो अपुण्यात्मा लोग होते हैं, जो छोटे-छोटे व्यवहारों में भी अपुण्य करते रहते हैं, उनके प्रति उपेक्षा की भावना रखिए, सोचिए ही मत उनके बारे में, जिसको हम कहते हैं न्यूट्रल रहिए, छोड़ दीजिए, अपने हाल पर छोड़ दीजिए, ईश्वर की न्याय व्यवस्था पर छोड़ दीजिए। क्योंकि मैंने कहा सबसे बड़ी मूर्खता होती है ये कि जो हम नहीं कर सकते उसके बारे में चिंतित हुए पड़े। हाँ, कर सकते हैं तो करना ही चाहिए, कर सकते हैं तो बिल्कुल हमारे हाथ खुले हैं, सक्रिय हमें होना चाहिए, रोकना चाहिए अपराध को, लेकिन मुझे पता है मैं रोक नहीं सकता, असंभव है मेरा रोकना। जैसे उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए बूचड़ खाने खुले हुए हैं, पशु पक्षी काटे जा रहे हैं, मांस बेचा जा रहा है, क्या हम रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते।
हाँ, अगर कोई मुर्गियों को, पक्षियों को उल्टा टांग करके ले जा रहा है, ये अवैध है, इसे हम रोक सकते हैं और रोकना चाहिए। कोई व्यक्ति कुछ और कर रहा है, मोर को मार रहा है, रोक सकते हैं, रोकना चाहिए। लेकिन क्या आप मुर्गे लोग न काटें, इसको रोक सकते हैं? अकेले नहीं रोक सकते, वोट दे करके रोक सकते हैं। अपनी बहुमत की सरकार बना करके और तब वो नियम कुछ लागू करे तो रोक सकते हैं। लेकिन क्या मैं अकेला भी उसको रोक सकता हूं? नहीं, ये नियम ही नहीं, कानून ही नहीं बना हुआ ऐसा। इसलिए जब रोक ही नहीं सकते, आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं, तो क्या करें? तो क्या अपना खाना पीना, उठना बैठना, बाकी काम सब पर इसका प्रभाव डालें कि मैं जो अच्छे काम कर रहा था उन्हें भी करना बंद कर दूं, क्योंकि मुझे चिंता है, तनाव है उसका, ये गलत क्यों हो रहा है, मैं बहुत अंदर से परेशान रहता हूं और रोक सकता नहीं, मुझे पक्का पता है। वैसे प्रयास पूरा करना चाहिए, प्रयास ये भी करना चाहिए कि मैं अपने ध्यान में बैठते समय तो एक तरफ से विचारों को अलग करूं, लेकिन व्यवहार में मैं इसके लिए प्रयास करूं कि आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो आने वाली पीढ़ी में, आने वाली सरकारों में पचास सौ साल बाद कम से कम ये जागरूकता आए कि हम हर प्राणी के सुख दुख को महत्व दें, वो भी मेरी तरह सुखी दुखी होता है, हम ये सोचें। इसलिए जो हम नहीं रोक सकते, अपुण्य लोग हैं, लगातार अपराध करते जा रहे हैं, छोटे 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 छोटे, तो ऐसे में उपेक्षा सबसे बड़ी औषधि होती है अपने मन को प्रसन्न करने के लिए, क्योंकि उद्देश्य है मन को प्रसन्न रखना, क्योंकि हमें साधना करनी है, क्योंकि हमें थोड़ी देर के लिए ध्यान में बैठना है, मन प्रसन्न रहना आवश्यक है। प्रसन्नता के लिए हमें जो चीज हम नहीं रोक सकते उसकी चिंता से बाहर आना आवश्यक है। तो इसलिए कह रहे हैं उपेक्षा सबसे बड़ी औषधि है। बाकी इसका भाष्य हम लोग कल पढ़ेंगे, आज केवल सूत्र हमने पढ़ा है, भाष्य में भी वैसे कुछ यही बातें हैं, थोड़ा सा भाष्य कल देखेंगे। आज के संबंध में किन्हीं को कोई प्रश्न हो तो आप लोग प्रश्न पूछ सकते हैं। एक बार।